जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए शानदार ट्रिक, बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए शानदार ट्रिक। दोस्तों आप भी केवल इन चार महीनों में पढ़कर 400 प्लस नंबर कैसे ला सकते हैं, ये हम आज आपको सारी चीज़ें बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, 400 प्लस नंबर कैसे लाना है ये सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं शानदार ट्रिक के साथ। अगर आप भी क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और 2024 में board exam देने वाले हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। और जी हाँ दोस्तों, अंतिम वीडियो है ये, ठीक है दोस्तों। इन चार महीनों में इन चार महीनों में आप 400 प्लस नंबर कैसे लाएंगे तो आप भी टॉपर बनेंगे दोस्तों। वो सारी स्ट्रेटजी हम आपको बताने वाले हैं कि आप 400 प्लस नंबर कैसे ला सकते हैं। ये आप लोगों के लिए अंतिम मौका है, ये आप लोगों के लिए अंतिम मौका है। और दोस्तों मैंने ये अंतिम वीडियो बनाया। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ये अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है और सोच रहे हैं और सोच रहे हैं कि क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें, तो ये सारी चीज़ें हम आप लोगों को बताएंगे कि आपको क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। ये बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है। हाँ, तो आपका एक टाइम टेबल क्या होना चाहिए और 2024 में आप भी टॉप करेंगे, तो ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। जो भी इन चार महीनों में कैसे पढ़ना है और क्या-क्या पढ़ना है, तो आपको बिल्कुल भी सोचना नहीं है, हम सारी चीज़ें बताएंगे। एक टाइम टेबल भी बना दिया है जिसे आगे बताने वाले हैं। जो भी इस वीडियो को देखकर जाएगा वो टॉपर बनकर जरूर आएगा। जी हाँ दोस्तों, आप भी 2024 में टॉपर बनेंगे और 95% मार्क पक्का आएगा। तो ये सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं। तो, तो दोस्तों हमने एक छोटा सा टाइम टेबल बना दिया है जिसे आप देखकर पढ़ सकते हैं और उसी के माध्यम से आपको पूरी तैयारी करना है। जी हाँ दोस्तों, तो आप भी 2024 में टॉपर बनेंगे और 95% मार्क पक्का आएंगे। तो, तो दोस्तों हमारा रूल नंबर फर्स्ट कहता है आपके केवल चार महीने बचे हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। इन चार महीनों में आपको कैसे पढ़ना है और क्या-क्या पढ़ना है, ये सारी चीज़ें हम बता रहे हैं। तो दोस्तों ये नवंबर तो आपका जाने वाला है और दिसंबर और जनवरी ज़्यादातर board exam फरवरी से शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों आपके ये दो महीने बचे, दिसंबर और जनवरी, और लगभग फरवरी से मार्च स्टार्ट ही हो जाते हैं, पंद्रह या बीस फरवरी से। तो दोस्तों आपका नवंबर भी जाने वाला है। ये नवंबर आपको धीरे धीरे चला जाएगा सेट करते में कि हम आज कल से पढ़ेंगे, आज से पढ़ेंगे, तो ये बिल्कुल भी आपको नहीं करना। सबसे पहले आप कसम कर लें कि चार से पाँच महीना पढ़ना ही पढ़ना है, कहीं नहीं जाना, कहीं किसी काम पे ध्यान नहीं देना, आपको केवल चार पाँच महीने पढ़ाई में ही ध्यान देना है, जिससे आपके 95% मार्क आ सकते हैं। तो दोस्तों आप चार महीने लगातार मेहनत करें जिससे आप टॉपर बन सकते हैं।
उसके बाद आप अपना एक गोल सेट कर लें, साढ़े तीन सौ लाना है, चार सौ लाना है या साढ़े चार सौ लाना है या साढ़े चार सौ प्लस नंबर लाना है। आप जब एक टारगेट बना लेंगे कि हमें ये करना है, तब आप उसके बारे में सोचेंगे। अगर हम कह दें कि यहाँ आपका ये एक गोला है और यहाँ निशाना लगाना है, तो जब आप सीधा देखेंगे तभी इसमें निशाना लगा सकते हैं और इधर उधर देखेंगे तो आप निशाना नहीं लगा सकते। इसलिए आपका अपने गोल पर निशाना होना चाहिए कि हमें क्या करना है। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ें हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि आप 400 प्लस या साढ़े चार सौ प्लस नंबर ला सकते हैं जब आपका अपने गोल पर निशाना होगा। तो फ्रेंड्स, अब रूल नंबर टू जो हमारा है, इसमें लिखा है आपको हार्ड वर्क नहीं करना है। उसके बाद आपको टाइम टेबल ज़रूर बना। हमने एक टाइम टेबल बना दिया है जिसे आप देख लेंगे, हम अभी आपको दिखाने वाले हैं। तो आपको एक टाइम टेबल बना लेना है जिसे आप रोज़ फॉलो कर सकें। आपको हार्ड वर्क नहीं करना है, आपको स्मार्ट वर्क करना है। तो, तो दोस्तों, आपका जो टाइम टेबल है वो केवल 120 या 30 दिनों का यानी 4 महीनों का होना चाहिए। तो आप एक ऐसा टाइम टेबल बनाएं जिसे रोज फॉलो कर सकें। रूल नंबर थ्री है हमारा दोस्तों, उसे भी देख लेते हैं। इसमें लिखा है स्मार्ट वर्क कैसे करें और क्या करें। तो दोस्तों, स्मार्ट वर्क वही करते हैं जो टॉपर होते हैं और वही टॉपर बनते हैं जो स्मार्ट वर्क करते हैं। तो स्मार्ट स्मार्ट वर्क में केवल पाँच से छः घंटा ही पढ़ाई करना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है आपको, और रिलैक्स भी लेते रहना। इसके बाद तो दोस्तों, स्मार्ट वर्क में आपको वही करना है जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है, फालतू के क्वेश्चन आंसर नहीं करना है। तो ये हमारा स्मार्ट वर्क होता है और इसमें पाँच से छः घंटे ही पढ़ना है आपको, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, रिलैक्स भी लेते रहना है और कुछ भी फालतू की चीज़ें नहीं पढ़ना है। तो स्मार्ट वर्क क्या होता है इसको हम आगे बताएंगे। तो दोस्तों ये भी क्लियर है। अब हम आपको ले चलते हैं टाइम टेबल की ओर, जो बिल्कुल ही आसान बनाया है और छोटा टाइम टेबल बनाया है। तो दोस्तों अब हमारा रूल नंबर चार है जो कह रहा है कि अब टाइम टेबल क्या होना चाहिए और कैसा होना चाहिए। तो ये टाइम टेबल हमने बना दिया है जिसे आप देख सकते हैं। सुबह, दोपहर, शाम, रात में आपको कैसे पढ़ना है और क्या-क्या पढ़ना है, ये इस टाइम टेबल में हमने सारी चीज़ें बता दी है। तो दोस्तों आपको पाँच से सात बजे आपको क्या करना है, सभी विषय का ऑब्जेक्टिव याद करना है, सभी विषयों का ऑब्जेक्टिव याद करना है सुबह में। और दोपहर में एक से तीन के बीच में मैथ के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनाना है और शाम को आपको रिलैक्स करना है, शाम को कुछ भी नहीं करना, आराम करना है, जिससे दिमाग को भी रिलैक्स हो जाए, आगे की चीज़ें याद रखे। नहीं तो आप लगातार कंटिन्यू पढ़ते हैं तो आपको वो चीज़ें भूल जाती हैं, जो आज या कल पढ़े हैं वो चीज़ें पिछली भूलने लगती, इसलिए आपको आराम भी करना है। और रात में आपको छः से आठ के बीच में इम्पॉर्टेंट शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन लिखना है और कैसे करना है, लिख लिख के याद करना है। तो दोस्तों आप जब ऐसी तैयारी करते हैं तो आपको कॉन्फिडेंस हो जाता है कि नहीं मेरे इतने नंबर आने वाले हैं। और इसी में सुबह दोस्तों शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन याद करना है। इसके बाद आपको सब्जेक्टिव भी रहते हैं, ऑब्जेक्टिव भी रहते हैं, तो दोस्तों इन्हें आपको याद करना है। और फिर दोस्तों इन्हीं को जो याद करेंगे याद करने के बाद आपको इन्हीं को दोपहर में रिवीजन करना है, फिर शाम को रिलैक्स करना और लॉन्ग भी शॉर्ट भी साथ में आपको लिख लिख के याद करना है। ऐसे अगर आप टाइम टेबल बना लेते हैं और ऐसी अपनी तैयारी करते हैं या किसी सब किसी का भी सब्जेक्ट हो और कैसा भी हो, जब आप लिख लिख के याद करते हैं तो आपको याद हो जाता है कि मैंने ऐसे किया, आप उसे तुरंत लिख देंगे। तो ये आपका टाइम टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हमने बता दिया जिसे आप अपने अनुसार भी बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये टाइम टेबल जब तक फॉलो करना है जब तक आपके एग्जाम नहीं हो जाते हैं। तो उम्मीद है कि अगर इस टाइम टेबल को आप फॉलो करते हैं तो आपके 90 या 95 परसेंट मार्क पक्के आएंगे। आप इसके अनुसार यदि पढ़ते हैं तो आप अपने से भी टाइम टेबल बना लें कि हमको सुबह ये पढ़ना है, दोपहर में ऐसा करना है और शाम को आराम भी करना है, रिलैक्स करना भी ज़रूरी है और रात में ये करना है। तो दोस्तों अब हमारा जो पांचवा रूल नंबर है उसकी ओर चलते हैं जिसे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप तो दोस्तों हमारा जो रूल नंबर फाइव है उसमें ये कहता है कि आपको स्मार्ट वर्क में क्या पढ़ना है। तो ये है आपका क्वेश्चन, स्मार्ट वर्क में क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ उसका जवाब भी आ गया जिसे आप देख लें। तो स्मार्ट वर्क में क्या पढ़ना है, तो सबसे पहले यहाँ फर्स्ट नंबर में दिया है क्वेश्चन बैंक 2012 से 2023 तक के सारे क्वेश्चन आंसर पढ़ना है आपको। जो आपके क्वेश्चन बैंक होते हैं, साल पेपर होते हैं, उनको आप 2012 से 23 तक के सारे पढ़ डालिए। 10 से 15 दिन में आप या एक महीने में, इसी नवंबर में आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद दूसरा दिया साथ ही ए टू जेड ऑब्जेक्टिव याद करना है, प्लस सब्जेक्टिव भी करना है। और उसके बाद दूसरा जो हमारा दिया है अंतिम महीनों में बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर सॉल्व जरूर करना। दोस्तों आप बोर्ड के द्वारा जो जारी किया गया सॉल्व पेपर होता है अगर उसे सॉल्व करते हैं तो दोस्तों आपको 50 परसेंट वहाँ से मिलता ही मिलता है। आपको बोर्ड द्वारा इधर उधर के कोई भी मॉडल पेपर नहीं लाना है, बोर्ड ने अभी जारी कर दिया जिसे आप मार्केट से खरीद सकते हैं। और तीसरा है हमारा मैथ प्लस फार्मूला रोज रिवीजन करना। दोस्तों आप मैथ के फार्मूलों को रोज रिवीजन करते रहें जिसे आपको याद हो जाए। सभी विषयों के ऑब्जेक्टिव आप रोज याद करें, डेली आपको 10 से 20 याद करना है जिससे आपको काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव याद हो जाएंगे। और जो पांचवा रोज तीन से चार शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन याद करना और इन्हें लिख लिख के याद करना है। दोस्तों स्मार्ट वर्क में क्या पढ़ना है ये चीज़ें हमने आपको बता दी है। ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों को याद करते रहें। ज़्यादातर दोस्तों आपको ऑब्जेक्टिव ही याद करना है। अगर तो दोस्तों आपको सारे यहीं से पढ़ के आपको टॉपर बनने वाले हैं। दोस्तों आप यहीं से टॉपर बनेंगे, आपको 95 परसेंट का जो सपना देखे हैं टॉपर का वो यहीं से आने वाला है। तो दोस्तों आप आप कहेंगे इतना छोटा और कैसे टॉपर बन सकते हैं। तो दोस्तों ये इतना नहीं है, बहुत है। आप इतने सारे अगर तैयारी करते हैं तो आपके 95 परसेंट मार्क पक्के आने वाले हैं। उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे इन चार महीनों में आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका 90 या नाइन चार महीनों में 95 परसेंट मार्क पक्के आने वाले हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।